ओम काल भैरवाय नमः। हिंदू पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को काल भैरव जयंती मनाई जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन भगवान काल भैरव का अवतरण हुआ था। धार्मिक ग्रंथों में काल भैरव को भगवान शिव का रुद्र स्वरूप बतलाया गया है। ऐसा माना जाता है भगवान काल भैरव की पूजा आराधना करने से भूत प्रेत की बाधाएं, शत्रु की बाधाएं, ग्रहों की बाधाएं समाप्त होती हैं और भगवान काल भैरव की कृपा से व्यक्ति भय मुक्त होकर अपना जीवन जीता है। आखिर कब है काल भैरव जयंती? काल भैरव जयंती मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि बुधवार को 16 नवंबर को है। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी बुधवार को 16 नवंबर 2022 सुबह पाँच बजे और अष्टमी तिथि पूर्ण होगी 17 नवंबर को गुरुवार के दिन सुबह सात बजे तक। भगवान काल भैरव जी की पूजा विधि। काल भैरव जयंती के दिन प्रातःकाल स्नान आदि के पश्चात व्रत का संकल्प लें। उसके बाद में शाम के समय में आप किसी मंदिर में जाएं और भगवान काल भैरव जी के सामने चौमुखा दीपक जलाएं। उसके बाद में भगवान काल भैरव को उड़द, नारियल, काले रसगुल्ले, जलेबी इत्यादि ये सब समर्पित करें। उसके बाद में भगवान काल भैरव जी के सामने काल भैरव चालीसा का पाठ करें। उसके बाद में काल भैरव जी की आरती करें। उसके बाद में काल भैरव भगवान से अपने जाने अनजाने हुई गलतियों के लिए क्षमा प्रार्थना जरूर करें। माना जाता है काल भैरव भगवान जी की पूजा आराधना करने से सभी दुख संकट दूर होते हैं और काल भैरव भगवान जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। क्या आप भी अपने जीवन में शत्रुओं से परेशान हैं? तो जरूर करें ये उपाय। शास्त्रों में काल भैरव का वाहन श्वान बतलाया गया है। कहा जाता है यदि काल भैरव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो काल भैरव जयंती के दिन काले श्वान यानी काले कुत्ते को भोजन अवश्य खिलाना चाहिए। वहीं इस दिन काल भैरव जी की प्रतिमा के सामने चौमुखा दीपक जलाकर काल भैरव चालीसा का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से शत्रुओं से संबंधित बाधाएं समाप्त होती हैं, साथ ही राहु ग्रह के अशुभ प्रभाव भी दूर होते हैं। ये थी कुछ खास जानकारी जो हमने आपको बताई। और अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद। और अगर आप भी काल भैरव जी के भक्त हैं तो कमेंट्स बॉक्स में जय महाकाल अवश्य लिखें। धन्यवाद।